जिन्गी में तुफान का आना भी जरूरी होता है क्योंकि तभी पता चलता है कि कौन हाथ पकड़ता है, कौन हाथ छोड़ देता है लोग कहते हैं पैसा रखो बुरे बक्त में काम आएंगे, हम कहते हैं अच्छे लोगों के साथ रहो बुरा बक्त भी नहीं आएगा ऐसों से मिली खुशी कुछ समय के लिए साथ करती है लेकिन अपनों से मिली खुशी जीवन भर साथ रहती है अगर आपने सफर सुरू कर दिया है तो बीच रास्ते से लोटने का कोई फायरा नहीं होगा क्योंकि वापस आने में भी जितनी दूरी तैह होगी क्या पता मंजील उससे भी पास हो उसकी इज़त कभी मत करो जो आपकी इज़त नहीं करता है इसे अंकार नहीं करते है उसे आप सम्मान करते हैं जीवन में कोई काम जब तक ही कथिल लगता है, जब तक उसे करने के लिए आप अपना पहला कदम नहीं उठाते हैं, मैदान से हारा हुआ इंसान तो फिर भी जीच सकता है, लेकिन मन से हारा हुआ इंसान कभी नहीं जीच सकता है, इसलिए मन से कभी हार मत मानना सफलता रातो रात नहीं मिल जाती है ना जाने कितिनी राते निकल जाती है अपने लक्ष को पाने में कोशिस करना छोरो मत क्योंकि दूसरा बैक्ति तयार है आपके छोरे हुए अपसर का लाब उठाने के लिए समय कहता है मैं दुबारा नहीं आऊंगा कौन जानता है कि मैं तुमें हसाऊंगा या रूलाऊंगा जीना है तो इस पल को ही जीओ क्योंकि मैं इस पल को अगले पल तक नहीं रोक पाऊंगा बक्त भी बड़ा अच्छा खेल दिखाता है, कभी हसाता, कभी रुलाता, किस्मत को यूही बन नाम किया है, दुनिया ने असली खेल तो बक्त दिखाता है जब कोई काम नहीं कर रहे हो, तो घरी की तरब देखो, और जब कोई काम कर रहे हो, तो घरी की तरब मत देखो जिन्दकी एक किताब की तरह हर दिन एक नया पन्ना इसे ऐसे भरों के अंत में एक सुन्दर कहानी बन जाए